हेलो एवरिवन नमस्कार मैं हूँ शर्णकुमार संध्या कम्पेटर के यूटूब चैनल पे आप सभी का एक बार प्रिस स्वागत करता हूँ देखे प्रेंट्स आप सभी को पताएं कि अपनी जो चिरीच चल रही है वो है राजस्तान का इतियास BSTC एक्जाम 2021 के लिए एक बहुत ही पसंद आएगा और अगर अभी तक आप चैनल पे नए है चैनल पे तो प्रेंट्स प्लीज चैनल को सबस्क्राइब कीज़ेगा और साथी बैल आइकन को क्लिक कीज़ेगा जिससे प्रेंट्स क्या होगा कि आने वाले जितने भी लेटेस्ट वीडियो होगे लेटेस्ट नॉटिपेशन कौन किस से क्या मानता है बंदार कर क्या मानता है ओजा क्या मानता है करनल जैंस टोड क्या मानता है फ्रेंट्स यह बाते अपने बोली थी उसके बाद में बपारावल गोहिला दित्य इनके बारे में फ्रेंट्स बड़ा था और नोट देखे फिर मैंने एक लिंग जी के मंद स्रभीर की जो बाते हैं उसके बारे में मैंने प्रेंट आपको बदाया था और जितने भी सासक हूए मेवाड के उन्होंने कौन कौन सी अपनी राजदानी बनाई उनके बारे में मैं आपको बताया लेकर अभी का जो है वो जैतर सिंग से लगा के इस वीडियो के अंदर प्रण्स एक बार नोट डाउन कर देना ताकि मेरे खाल से इस टॉपिक से डिलिटेड आपका एक्जाम में एक भी किश्यन गलत नहीं होगा देखेगा कि यहां पे जो लिखा है जैतर शिंग प्रेंस आलाएं कि मैंने नेक्स्ट वीडियो जो लास्ट वीडियो में लेके आय जाए और इन्होंने फिर अपनी राजदानी किसको बनाई चितोड को बनाई तो इनके बारे में तो फ्रेंट्स के वला आपको यही बाते याद रखनी है कि जैतर शिंग के समय फिर राजदानी कहां आ गई थी चितोड आ गई थी और इनके समय में आक्रमन किसका हुआ था इल्कुत मिस्क का आक्रमन हुआ था अब फ्रेंट्स तो अपन को पढ़ना है वो पढ़ना है रावल रतन सिंग को यानि कि कहां पी सर्च्रा में फ्रेंट्स ये टॉपिक रहता है जहांसे एक्जाम में भी बहुत सारे ग्यूशन आपको देखने हूँ मिलते हैं इनके अगर मैं शाशनकाल की बात करूं तो तेरा सो दो से लिखाए थे लगा कि इनका शाशनकाल है प्रेंस तेखेए खभा कि रतन सिंग समर शींग का पूत्र पांवर स की यह क्या है प्रेंस अंतिम हैं और लकनिहां हैं कि राज़्प्रसस्ति में रतन सिंग का नाम नहीं मिलता है बहुत ही इत्यास है इतना इतना इसमें नहीं सोच सकते हैं बाकी तो फेक्ट है उनको प्रेंट बताना ही पड़ता है कि यहां पर देखिएगा कि जो रतन सिंग है वो समर्शिंग का पुत्र था गोईल वंस की रावाचाका का अंतिम साशक प्रेंट बाकी देखिएगा कि जो राज प्रसस्ती है वहां पर प्रेंट रतन सिंग के राज प्रसस्ती महा कावे में रतन सिंग का नाम नहीं मिलता तो आलांकि यह बात आपको याद रखने पड़ेगी बाकी एक्जाम की डिश्टी से आपको याद रखना है कि वही रतन किश्यन बनता है कि पदमावत ग्रंथ किस ने लिखा तो उस टाइम में आज क्या बोलोगे मलिक मुहमद जैसी ने प्रंट क्या लिखा पदमावत ग्रंथ की रचना की और उनके अनुशार यानि कि पदमावत के अनुशार जो सुल्तान अलाउदिन खिलजी ने रतन सिंग की अति सुंदर पत्नी पदमनी को प्राप्त करने के लिए चितोड पर आक्रमन किया था तो प्रंट्स ये ऐसा कहां पर उलेक मिलता है मलिक मुहमद जैसी की पदमावत के अंदर ये उलेक मिलता है कि अलाउदिन खिलजी ने जो चितोड पर आक्रमन किया था उसका रीजन क्य खिलजी ने अटाई जनवी 1303 स्वी को बिल्ली से चलके चितोड पर गेरा डाला था यानि कि देखिएगा आलां कि आपको ये डेट याद रखो तो अच्छी बात हैं वरना 1303 तो आपको याद रखना ही पड़ेगा कि अलाउदिन खिलजी ने कब गेरा डाला 1303 के अंदर और अमीर खुश्रो भी इस अभियान में उनके साथ थे जानि कि अगर आप से क्यूशन पूचा जाता है कि जब अलाउदिन खिलजी ने मेवार पे अपना गेरा डाला तो उसके साथ कौन सा इतियासकार था तो फिर आप क्या बोलोगे अमीर खुश्रो था जो फ्रेंस युद का परत्यक ड्रश्टा है जिसने अपनी आँखों से देखे हुए इस युद्ध का वर्णन किया है उसके बाद में प्रश्ट देखीगा नेक्स पॉइंट है कि 25 अगस्थ 1303 को दुर्ख पर सुल्तान का अधिकार हो गया यानि अलाउदिन खिलजी का एक परकार से प्रश्ट सेना नाय को गोरा और बादल सहीत वीर गती को प्राप्त हुआ और रानी पदमनी के नेत्रत में इस तरियों ने क्या किया जोहर किया और ये क्या था चितोड का पहला साका था अलांकि प्रेंट्स आप सभी लोगों ने पदमावत मूवी देखी होगी उसमें आ आपको अच्छे से पढ़ना है बाकि आप लोगों को यहां से क्यों पूचा जाएगा विजो साका हैं कब हुआ तेरा सो तीन के अंदर हुआ ये मेवाड का परतम साका था केसरिया किस ने किया रावल रतन सिंग ने किया और एक परकार्शे आप बोल सकते हो गोरा और बादल इस युद्ध में क्या हुए थे सहीद हुए थे विरगती को प्राप्त हुए थे और रानी पदमनी ने फ्रेंट्स क्या किया था इस्तरियों के साथ जोहर किया था यानि कि इस्तरियों का नेतरुत्त जोहर करने में जो नेतरुत्त किया वो प्रेंट्स किस ने किया था पदमनी ने किया था और ये चितोड का पहला साका और राजस्तान का दूसरा साका है जो 1303 के अंदर संपन हुआ उसके बाद में प्रेंट्स अमेर कुष्रों के परकार के अब जिस जो उन्होंने लिखा है अमिर कुश्रों ने उन्होंने इस युद्ध के अंदर किसी भी साके या जोहर का लेक नहीं किया है बाकी फ्रेंट्स आप सभी को इत्यास का एकोर्डिंग याद रखना है कि हुआ था जोहर और केसरिया हुआ था तो ये आपको याद रखना पड़ेगा कैसरिया कि सेंग्या रावव्र रतन सिंग ने किया गोरा और बादल जो सैनापती थे रतन सिंग के इस तो रहुद यूतर में वेर ती को प्राप्त हुए थे पदह्वने क्या कि अ कि धृक्रया धर किया था यानिकि dust उसके बाद में नेक्स्ट है कि अलाउदिन खिलजी ने अपने पुत्र खिज्दर का को चितोड का नाम यानि चितोड चौपके फिर उसका नाम फ्रेंट्स क्या लगा रखा था खिज्दराबाद रखा था यानि कि मैंने आपको पहले भी बताया हैं कि यह जब भी किसी दोर पर इसके आक्रमन करता था अपना अधिकाग होने के बार उसका नाम चरू चेंज करता वारति मन रनं संबोर का नहीं किया कि मैं याद Rखना जालोर को मैं जालोर का मैंने गल बता दिया था जलालाबाद रखा था सीवाना का खेराबाद लुक्तारा ओशिए भी बता चुका हूं अभी बता दिया है कि मैं क्याला लगाथा चितोड का नाम क्या रखकाता घिजराबाद रखका अगए अब प्रट अब की लग्ट इनके बारे में थोड़ी बहुँत बाते कर लेते कहीं है कि जो सियहंद दिपकी ये प्रेंट कहां की थी इसल दिफ ही क्या थी है राजकुमारी थि कौन पदमनी इनकивीत पीता का नाम क्या था गंदर्शहन ता माता का नाम क्या था चंपावधी था और गोरा और जो बादाव। ऊस मेसिज जो रद्स गोरा हैं वो कौन था क्या पदमकी का चाचल था जब कि जो बादल है वो क्या था पदमनी का भाई था अब देखें कहें एक बार एक्जाम में ये भी कुशन आया है कि भी गोरा और बादल का करमश करमश बोल रहा हूं यानि जो करमश पदमनी से क्या रिष्टा था तो प्रंस ऐसा कभी कभार कंफिस हो जाते हैं कि गोरा भाई था या बादल भाई था या गोरा चाचा था या बादल चाचा था तो प्रंस यह आपको याद रखना है कि जो बादल है बादल क्या है पदमनी का क्या है बाई है जबकि जो गोरा है वो प्रंट्स क्या है साचा है यानि कि पहले क्या आपन बोलते हैं गोरा बादली तो बोलते हैं तो जो पहले बोलते हैं वो प्रंट्स क्या है साचा है जबकि जो बाद में आपन बोलते हैं वो क्या है बाई है यानि प्रंट देखिए गानी आपको पता रखनी है कि आलागी इतियास हैं तो इसके कहानी के माध्यों से पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है देखिए पदमनी के पास हीरामन तोता था फ्रंट एक दिन उड़ते उड़ते फिर इधर आया मेवार के अंदर और जो हीरामन तोता है उस उसके बाने प्रेंट्स, आपको ये भी याद रखना है कि यो रावल रतन शिंह्ग के दर बार में उस टाइम ने एक था राघव चेतन राघव चेतन ये इसको ये फ्रंट्स ऐने फिर उस टाइम में फिर क्या गया था एक परकारसंग הי Bernard देश से निकाला दिया गया था यानि कि इसको मिवाट राजी से निकाला गया था और इसने फिर क्या किया कि ये अलाउदिन खिलजी की चरनन में गया और वहाँ पे फ्रेंट्स इन्हों ने क्या किया कि पदमने की सुंदरता का मरनन किया उनके सामने तो अलावदिन खिलजी ने मन में ठान लिया कि अगर ऐसा ही सुन्दर रूप है तो एक बार तो हम भी देख के आएंगे ऐसा अलावदिन खिलजी ने बोला था बट फ्रेंट्स के यह आपको याद रखना है कि हालांकि किसी भी का भी ऐसा कभी मौटिव निंग हो सकता आलागी देखिएगा कि reason कुछ और हो सकता है किसी भी युद्गव करने के पीछे देखिगा जितने भी राजा हैं उन सभी का reason क्या है कि सबसे पहले वो क्या करेगा अपने सामरत झे कि क्या करेगा विस्तार करेगा सबसे पहली बात तो friends हमेशा यह 이 होती है कि अपने सामर पाविता सक्तिशाली था तो फ्रंस इनों इनका मानना था कि अगर मेवार पे अधिकार हो जाए तो इससे बड़ी बात कुछ अगर यह की तो पूर्ट नहीं सकती और पीछे पिर आप अगर पड्मावत की बात करते हुआ तो पड्मावत की अनुशार कि आपको क्या मानना है कि जो पड़नी के कारण या पद्मावत की कारण ही क्या हुआ है यह यूटूब हुआ है तो प्रण्ट इत्यास है अलांकि जब भी डिटेल में लिखने की बात आए वहाँ पर वर्णन करना है बाकी आपको याद रखना है कि पर पद्मावत के अनुशार किसको माना है किसके अनुशार अलांकि सामर देख देता हूं मलेक मुहम्मद जाइसी मलेक मुहम्मद जाइसी ने क्या किया पदमावत ग्रंथ को लिखा है अब देखीगा कि पंद्रश चियार में सेरसा सूरी के समय अवदी बासा में मलेक मुहम्मद जाइसी ने ये ग्रंथ लिखा है जिसका नाम क्या है पद्मावत है उसके बाद है अमीर खुष्रो जाने कि मैंने पहले भी बोला है कि ये क्या है इस युद्ध का क्या है प्रत्यक्स द्रश्टा है जिसने आपने आखों से देखे हुए इस युद्ध का वर्णन किया है इनके जो गरू है वो गयने निजामुदीन, ओलिया है, म निजबूदीन, ओलिया, मुल नाम किया है, मौंमद असन है और और इनको कवाली, सितार और मुर्कियों यानि की पहलियों का क्या माना जाता है इनको जनक माना जाता है उसके बाद मेंद्ध क्या है कि ये फैक्ट में आपको आगे बता चुका हूँ कि भी जो अलाउदिन खिलजी ने चितोड अपने पुत्र को सौपा था और इसका नाम फिर क्या रखा था कि जरवाद रखा था तो यहां से ये क्यूशन आपको याद रखना बहुत जरूरी है उसके बाद में फ्रेंट्स 1313 इस्वी में सोनगरा चुवान माल देव को चितोड का परशासक नियुक्त किया गया और माल देव जो सोनगरा है क्या कहला है फ्रेंट्स मुशाला माल देव के नाम से परशीद है तो आपको एक्जाम में ये भी क्यूशन आ सकता है मुशाला माल देव के नाम से कौन परशीद है तो फिर सोनगरा चुवान माल देव जो है वो किसके नाम से जाने गये मुशाला माल देव के नाम से जानागे एक बार इस वीडियो को और आवर्वीव कर देते हैं अपने पड़ा कि जैतर शिंग थे अब जैतर शिंग के समय राजदानी चितोर थी क्यों हुई क्योंकि इलतुत में इसका उस्टाइम आक्रमन हुआ था नागडा को नश्ट कर दि पडमावद के अनुशाथ यानि कि देखिए यह जो पडमावद ग्रंत है किस ने लिखा मलेक मुहनद जाइसी ने लिखा और इसके अंदर क्या बता है कि युद्ध का परमुक कारण है वो क्या हैं पडमनी के सुंदर था और प्रशन शुंदर था किसने बताई थी अलाव इस एक तो हुआ हैं उसके बार में 25 अगस्त रहा हुआ यसा के हुआ दान वह टूब मांक तेल आपने प्रक्राणों के इनकोर्ष ओक्राणा है gambling होब है तक सब्सक्राइब यह 303 के अंदर हुआ है उसके जोए समधीन है। के अनुशार फिर इस युद्ध को जितने के बाद 1330,000 हिंदु का इन्हों ने कतल करवाया कि इसने अलाउदिन किलजी ने और ये जो चितोड को जितने के बाद अपने पुत्र खिज्रका को सौपा और इसका नाम फिर क्या रखा खिज्राबात रखा और पदमने के अगर ब फास में कौन सा तो तो था लिरामन तो तथा उसके बाद अगर आपन पनावड की बात करते हैं तो पनावड किस ने लिखा मलेक मुहमद जाईषी ने लिखा मैंने आपको बजा दिया है अमिर खुस्रों की बात करें तो अमिर की उस दो इस युद्ध के प्रजच्ट रश और 1313 इसमी में फिर क्या हुआ कि सोनगरा चोवान मालदेव को चित्तोड का परशासक न्यूक्त किया गया और सोनगरा जो मालदव सोनगरा किस नाम से आगे परशिद हुए मुसाला मालदेव के नाम से परशिद हुए तो आई हो फ्रेंट्स ये वीडियो आपको बहुत ही चैनल को अभी सब्सक्राइब किजएगा ताकि क्या होगा कि जितने भी लेटेस्ट नौकिन होगी सबसे पहरे फ्रेंट्स आप तक पहुचेगी आज के लिए इतना ही आई होप आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा आज के लिए इतना ही मिनेंगे कल एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए जय हिन बंदे मातरम जय बारत और वीडियो को जदस जदसेर करना मत बूलिएगा क्योंकि जितने विश्ट प्लेंट के पास में जाएगा आपको अच्छी रेंग इस बार लानी है आपको अच्छी पर्षेंडेस के साथ में कॉलेज सेले आप अपने गरों से बार नहीं आ सकते हैं बाकी पर्षेंट देगेगा कि हम आपके लिए जब मैनत कर रहे हैं तो आप केवल दिन का एक दो वीडियो से आप देख लेते हो अलएक से अपनी बुक में जाके उसको थोड़ा बहुत पढ़ लेते हो तो मेरे क्याल से एक्जा